भी होता पर होने को कुछ भी होता पर ये सुंदर।
नमस्कार दोस्तों, ALOK SUBLIMATION TECH में एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर सीखने वाले हैं कि कोई भी डिज़ाइन हार्ट शेप में बनाना है तो कैसे आप बनाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने Photoshop को ओपन कर लिया है और Photoshop वो भी सबसे पुराना वर्जन है 7.0 है, जिसके ऊपर आज हम लोग हार्ट शेप को डिज़ाइन करेंगे। अगर आपको भी दिक्कत आ रही है कि किस तरीके से हार्ट शेप में कोई भी फ़ोटो को डिज़ाइन करें तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और देखते रहिए ALOK SUBLIMATION TECH। देखिए जो भी हार्ट शेप में जिसके ऊपर भी आपको डिज़ाइन करना है उसको फटाफट पहले आपको स्कैन कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक हार्ट शेप का जो है इमेज लिया हुआ है, जिसके ऊपर हमको जो है रोटेटिंग लैंप के ऊपर हमको डिज़ाइन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने उस हार्ट शेप को यहाँ पर स्कैन कर लिया है। ये देखिए मैंने इसको स्कैन कर लिया है। स्कैन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, चूँकि ये क्लियर आपको नहीं दिख रहा है तो हम लोग इसको थोड़ा सा यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोग इसको हार्ट शेप में हल्का दिख रहा है तो हम लोग इसको क्राफ्ट कर लेंगे यहाँ से। ये देख सकते हैं आप, ये पेन टूल है, इसकी मदद से हम लोग जो है इसको हम लोग जो हार्ट शेप हमको दिखाई पड़ रहा है इसकी मदद से हम लोग इसको पहले क्राफ्ट कर लेंगे। कुछ इस तरीके से यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मैं इसको जो है क्राफ्ट कर ले रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं। इस तरीके से हम लोग इसको जो है क्राफ्ट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम लोग इसको पहले जो है हार्ट शेप में जो आपको दिखाई पड़ रहा है इस पे हम लोग इस तरीके पेन टूल की मदद से क्राफ्ट कर ले रहे हैं इसको। ये देखिए इसके बाद ये जब सेलेक्ट हो जाता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसको हमने सेलेक्ट कर लिया। अब हम लोग इंटर की बटन दबा करके ये देखिए हमने इसको पूरा सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोग फेदर भरेंगे और इसका बैकग्राउंड जो है दूसरे कलर में कर देंगे। चूँकि ये एक ही कलर में रहेगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, तो हम लोग इसके जो है दूसरे कलर में आप मैं यहाँ पर ब्लैक कर दे रहा हूँ, आप कोई भी कलर इसको आप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं इसको जो है ब्लैक कर दे रहा हूँ। ये देखिए बैकग्राउंड को मैं इसको ब्लैक ब्लैक कर देता हूँ और ये देखिए तब आपका ये प्रॉपर इमेज दिखाई पड़ रही है कि ये हार्ट शेप में किस तरीके से कटा हुआ है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर राइट क्लिक करके आपको इसको एक डुप्लीकेट लेयर कर लेना है। लेयर पे जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से हम लोगों ने इसको डुप्लीकेट कर लिया है। अब ये दो भाग में आपको दिखाई पड़ रहा होगा कि यही चीज़ आपको दो तरीके से दिख रही है। जो भी पिक आपको लगानी है इसके ऊपर बहुत ही इजी है दोस्तों, इसमें कुछ भी करना नहीं है आपको। ये आप देख सकते हैं जो भी इमेज आपको लगानी है उसको हम लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। देखिए मुझे बहुत सारी इमेज यहाँ पर छोटी बड़ी लगानी है तो मैं अलग-अलग इमेज को यहाँ पर लेकर के अलग-अलग साइज़ में मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो ये देखिए मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। फ़ोटो को आप क्लियर कर लीजिए, लाइट डार्क जो भी आपको करना है उसको करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये देखिए मैं इसको थोड़ा सा कंट्रास्ट कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ से देखिए मैं इसको उठा के जो भी पिक है आपकी, ये जो हार्ट शेप बना है इसके ऊपर रख लेना है और यहाँ से सेलेक्ट करके इसको जो है सेलेक्ट करके बड़ा कर लेना है और इंटर वाली बटन आप जब प्रेस कर देंगे तो ये दो लेयर आपको यहाँ पर डबल लेयर मैंने किया था, दोनों लेयर के बीच में ये पिक आपकी आ चुकी है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। तो ये हार्ट शेप जो बना हुआ है इसको हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर फेदर भरने के बाद यहाँ पर हम लोग इसको सेलेक्ट कर लेंगे, ये देखिए। और उसके बाद डिलीट की बटन हम लोग प्रेस कर देंगे। जैसे ही डिलीट की बटन एक हार्ट शेप में प्रेस करेंगे तो एक लेयर ऊपर वाली हट जाती है हार्ट शेप की। ये देखिए हट गई। उसके बाद मैंने यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस हिसाब से आपको इसको रोटेट करना है आप उस हिसाब से इसको रोटेट कर सकते हैं। छोटा करना है छोटा कर सकते हैं, बड़ा करना है बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मैंने इसको जो है यहाँ पर सेट करने के बाद इसको बड़ा कर दिया और मैंने इसको थोड़ा सा रोटेट कर दिया है। ये देखिए इसको छोटा करना चाहें तो छोटा कर लीजिए, बड़ा करना चाहें तो बड़ा आप कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग आप लोग इसको डिजाइन कर सकते हैं। उसके बाद इसको हम लोग यहाँ पर जा कर के डायरेक्ट जैसे है इसको हम लोग कहीं पर इसको सेव कर लेंगे। देखिए मैं डेस्कटॉप के ऊपर इसको सेव कर ले रहा हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसका नंबर मैं ए दे देता हूँ। ये देखिए अब ये सेव हो गया। अब इसी तरीके से ये इस लेयर को हम लोग यहाँ से डिलीट कर देंगे। उसके बाद फिर दूसरी लेयर ले लेंगे हम लोग। डिलीट कर दीजिए या इसको यहीं पड़ा रहने दीजिए। इसी के ऊपर हम लोग जो है जैसे दूसरी लेयर लेना है तो हम लोग दूसरी पिक ले लेते हैं। यहाँ से एक दूसरा पिक लेता हूँ। ये देखिए इसको मैंने ले लिया। अब इसको हम लोग रोटेट करके सीधा कर लेंगे और उसके बाद इसको लाइट डार्क करने के बाद यहाँ पर देखिए जो हार्ट शेप जैसा मैंने आप लोगों को बताया पहले पिक मैंने किया था, सेम उसी तरीके से करना है। इस पिक को उठाकर इस हार्ट शेप के लेयर के ऊपर रख लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम लोग इसको रख लेंगे और फिर यहाँ पर इसको देखिए सेलेक्ट करके इसको बड़ा कर लेंगे ताकि हार्ट शेप के बराबर में आ जाए। फिर उसके बाद इसको इंटर की बटन जैसे ही प्रेस करेंगे ये अंदर में हो जाता है, दोनों लेयर के बीच में आ जाता है। और यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों फिर डिलीट वाली बटन हम लोगों को प्रेस कर देना होता है। जैसे ही आप लोग यहाँ पर डिलीट की बटन प्रेस करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे कि नीचे जो लेयर, जो पिक की लेयर अंदर इसके चली गई है वो आपके फ्रंट पे दिखाई पड़ने लगी, वो भी हार्ट शेप के अंदर। देखिए हम लोग इसको करके देख लेते हैं। ये देखिए तो ये अभी दूसरी लेयर है, इसको हम लोग हटा लेंगे क्योंकि ये तो ऑलरेडी हम लोगों ने बना दिया है। तो हम लोग इसको यहाँ से पहले हटाएंगे।
या इसको और जूम करके आप देख सकते हैं। इसको हम लोग पहले यहाँ से सेट कर ले रहे हैं। ये देखिए, इसको जूम करने के बाद थोड़ा सा ऊपर नीचे आप कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। ये देख सकते हैं। देखिए इसको, ये हार्ट शेप में है, इसको बड़ा कर ले रहे हैं, थोड़ा सा रोटेट कर देते हैं। क्योंकि हमको लग रहा था वो छोटा है तो हम लोग इसको और बड़ा करके दूसरा पिक भी इसको सेट कर दे रहे हैं। ये देखिए, इस तरीके से हम लोगों ने इसको जो है सेट कर दिया है। अब हम लोग एक दूसरा पिक जो है यहाँ से फिर से सेट कर दे रहे हैं। देखिए इसका नाम हम लोग फिर से दे देंगे, क्योंकि ये हमको दो पिक में चाहिए थी, डबल पिक हमको चूँकि दो पिक एक ही की बनानी है तो हम लोग इसको डबल कर ले रहे हैं। अगर आपको सिंगल सिंगल चाहिए तो सिंगल सिंगल, हम लोग थोड़ा सा एक ही पिक को दो बार लगाने वाले हैं। तो ये देखिए हम लोगों ने इसको थोड़ा सा बड़ा करके फिर दूसरा डबल ए करके हम लोगों ने इसको सेव कर दिया है। जेपीजी में आप चाहें तो पीएचडी में कर लीजिए, अगर आपको दोबारा यूज करना है इसको तो हम लोगों ने इसको जेपीजी में यहाँ पर सेव कर दिया है। चलिए हम लोग इसको हटाते हैं और एक नया पिक लेते हैं। ये देखिए इसको हम लोग पहले कैंसिल करते हैं यहाँ से, दूसरी पिक को लेते हैं हम लोग। ये देखिए इस पिक को अब हम लोग लेंगे और सेम वही प्रोसेस करना है दोस्तों, कुछ भी नया नहीं करना है। उस पिक को उठा करके इसके ऊपर यहाँ पर रखना है। इस पिक को हम लोगों ने डिलीट कर दिया, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे लेयर से। अब इस पिक को उठा के जैसे ही हम लोग हार्ड शेप के ऊपर रखेंगे, यहाँ पर आप देख पाएंगे कि ये देखिए, ये पिक अगर आपको कुछ इस तरीके से दिखे कि थोड़ा सा छोटा है, बड़ा है, साइज में नहीं दिख रहा है, तो मैं भी उसका जुगाड़ बता देता हूँ। ये देखिए यहाँ से आपको पकड़ करके पहले इसको हम लोग बराबर में एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे। ये देखिए बराबर सेट नहीं हो रहा है, तब भी साइड में देखिए थोड़ा-थोड़ा दिख रहा है। तो हम लोग इसकी लेयर को जो है, जो पिक वाली लेयर है, हम लोग इसको साइड से पकड़ करके थोड़ा सा खींच देंगे। देखिए कैसे करना है आपको, मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए इस तरीके से सेलेक्ट करिए और इसको थोड़ा सा बाहर खींच दीजिए। ये देखिए पूरा बराबर हार्ट शेप में ये फिक्स हो गया है। सेम इसी तरीके से हम लोग इस साइड भी कर देंगे, थोड़ा सा दिख रहा है आपको, ये, ये देखिए इस तरीके से ऐसे आपको करके पूरे हार्ट शेप में बराबर में इसको एडजस्ट कर लेना है। ये देख पा रहे होंगे कि किस तरीके से ये एडजस्ट हो गया है। अब हम लोग इसको भी जो है सेव कर लेंगे डेस्कटॉप के ऊपर। डिज़ाइन हो चुका है, कुछ भी नहीं है दोस्तों, बहुत ही इजी है। बस एक बार आप लोगों को सेट करने की आवश्यकता है। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे सर हार्ट शेप में डिज़ाइन करने में बहुत दिक्कत हो रही है, तो मैंने कहा एक वीडियो आप लोगों को लिए बना ही देता हूं कि किस तरीके से आप लोगों को हार्ट शेप में डिज़ाइन करना। तो ये देखिए हम लोग यहाँ पर इसको सी सी नंबर करके हम लोग यहाँ पर सेव कर देते हैं, क्योंकि ए बी सी ये तीन पिक हम लोगों की हो चुकी है। इसी तरीके से दोस्तों बहुत सारी पिक है मेरे पास, मैं एक एक करके इसी तरीके से इसको सेट कर सकता हूँ। अगर आप लोगों के पास एक है और आप इसको दोबारा अगर करना चाहते हैं तो जेपीजी में जा कर के इसको दोबारा भी आप वहाँ पर पीएचडी में सेव कर लीजिए और दोबारा इसको आप यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि मैंने दो तीन पिक जो है यहाँ पर बना दिया है। बहुत सारी पिक है मेरे पास बनाने के लिए, लेकिन मैं ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा दोस्तों, इसलिए मैं आज ज़्यादा टाइम आप लोगों का नहीं लूँगा यहाँ पर। और इस तरीके से जो है आप लोग एक एक करके इसको सेट कर सकते हैं। और सेट करने के बाद दोस्तों आपको जहाँ भी प्रिंट करना है आप लोग मिरर कर सकते हैं इसको, या सीधा कर कर आप लोग इसको जो है अपने काम में यूज कर सकते हैं। आई होप कि दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो पे लाइक करिए, चैनल पे पहली बार विजिट करना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि इस तरीके के मैं कंटेंट जो आप लोगों के लिए लेकर के आता रहता हूँ आप लोगों से मिस ना हो। इसी के साथ दोस्तों नमस्कार, मिलता हूँ किसी।